Hello friends, welcome to my YouTube channel school of knowledge. आज मैं आपके लिए पदार्थ विज्ञान विषय की पाठ्य योजना लेकर आई हूँ, जिसका प्रकरण है विद्युत धारा। आइए देखते हैं कि विद्युत धारा के लिए पाठ्य योजना कैसे बनाएँगे। इसके लिए सबसे पहले सबसे ऊपर लिखेंगे पाठ्य योजना संख्या, फिर लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम, उसके बाद लिखेंगे विद्यालय का नाम जहाँ से शिक्षण कार्य कर रहे हैं। उसके बाद एक टेबल बनाएँगे, इसके अंतर्गत छह बिंदुओं को लिखते हैं, दिनांक, कक्षा, विषय, उपविषय, चक्र और अवधि। उसके बाद तो दिनांक उस दिन का होगा जिस दिन हम शिक्षण कार्य करेंगे। कक्षा कक्षा आठ के लिए है, विज्ञान विषय है और उप विषय आपका पदार्थ विज्ञान है, ठीक है। उसका चक्र और अवधि पैंतीस या चालीस मिनट जो भी आपके विद्यालय की होगी वो लिखना है। उसके बाद लिखते हैं प्रकरण। प्रकरण है हमारा विद्युत धारा। प्रकरण लिखने के बाद नंबर आता है उद्देश्य का। तो उद्देश्य दो तरह के देते हैं, एक सामान्य उद्देश्य जो विज्ञान विषय के लिए से संबंधित होता है, तो सामान्य उद्देश्य को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। दूसरा होता है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य हम तीन तरह के विशिष्ट उद्देश्य की चर्चा करेंगे। तो पहला विशिष्ट उद्देश्य है ज्ञानात्मक उद्देश्य। तो ज्ञानात्मक उद्देश्य में हम लिखते हैं कि छात्र विद्युत धारा के बारे में जान सकेंगे और दूसरा लिखेंगे कि छात्र विद्युत धारा के प्रकार को जान सकेंगे। फिर दूसरा है बोधात्मक उद्देश्य। बोधात्मक उद्देश्य में पहला है कि छात्र धारा की उपयोगिता को समझ सकेंगे और छात्र धारा के प्रकार के में अंतर को समझ सकेंगे, ठीक है। तीसरा है हमारा क्रियात्मक उद्देश्य। क्रियात्मक उद्देश्य के अंतर्गत हम लिखेंगे कि छात्र विद्युत धारा का उपयोग दैनिक जीवन में कर सकेंगे और छात्र विद्युत धारा की व्याख्या कर सकेंगे, ठीक है। उसके बाद नंबर आता है शिक्षण सामग्री का। तो शिक्षक सहायक शिक्षण सामग्री में हम लिखेंगे कि प्रकरण से संबंधित चित्र, चौक, डस्टर आदि जो है सहायक शिक्षण सामग्री चाहिए। उसके बाद नंबर आता है पूर्व ज्ञान का। तो पूर्व ज्ञान में हम लिखते हैं कि छात्रों को विद्युत धारा की सामान्य जानकारी है। पूर्व ज्ञान के बाद हमारा नंबर आता है पाठ प्रस्तावना का। प्रस्तावना के द्वारा ही हम प्रकरण को निकालते हैं। तो आइए देखते हैं कि प्रस्तावना प्रश्न कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक टेबल बनाते हैं जिसमें तीन कॉलम होंगे और एक कॉलम में क्रम संख्या, दूसरे में छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका कथन तथा तीसरे में छात्र कथन लिखेंगे। तो शिक्षिका प्रश्न करती है कि अंधेरे में किसी वस्तु को देखने के लिए हम क्या करते हैं, तो छात्र क्या जवाब देंगे, प्रकाश की व्यवस्था करते हैं। फिर हम अगला क्वेश्चन पूछेंगे, हमें प्रकाश किससे मिलता है, तो छात्र क्या जवाब देंगे, बल्ब है, टॉर्च है, मोमबत्ती आदि से मिलता है। फिर हमने तीसरा प्रश्न पूछना है कि बल्ब किसकी सहायता से प्रकाश उत्पन्न करता है, तो छात्र क्या जवाब देंगे, विद्युत की सहायता से करता है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि विद्युत धारा से आप क्या समझते हैं, तो छात्र यहीं पे मौन हो जाएँगे। जब मौन हो जाएँगे तो हमारा प्रकरण निकल जाएगा, ठीक है। तो फिर हम उद्देश्य कथन कहेंगे कि छात्रों आज हम लोग विज्ञान विषय के अंतर्गत विद्युत धारा का विस्तृत अध्ययन करेंगे, ठीक है। उसके बाद पाठ प्रस्तुतिकरण का नंबर आता है। तो पाठ प्रस्तुतिकरण के लिए इस तरह से हम एक टेबल बनाते हैं जिसमें पांच कॉलम होंगे, क्रम संख्या, शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापक या छात्राध्यापिका कथन, लिखेंगे फिर छात्र का छात्र कथन और श्यामपट कार्य। ठीक है, पहला प्रश्न पहला शिक्षण बिंदु है विद्युत धारा। तो शिक्षिका प्रश्न करती है कि विद्युत धारा से आप क्या समझते हैं? छात्र क्या है? मौन हो जाएँगे। तो शिक्षिका स्पष्टीकरण देगी कि विद्युत धारा क्या है? प्रवाहित आवेश चालक के स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन होते हैं जो किसी सेल में ऋण ध्रुव से धन ध्रुव की ओर प्रवाहित होते हैं। अतः आवेश के प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, इसे आई से प्रदर्शित करते हैं। तो ये फॉर्मूला लिख के दिखा दिया कि विद्युत धारा बराबर आवेश बटा समय, इसको स्मॉल आई से प्रदर्शित किया है तो आई बराबर क्यू अपॉन टी। ठीक है, और साथ ही साथ इधर श्यामपट पे भी लिख के दिखा दिया कि विद्युत धारा बराबर क्यू अपॉन टी, क्योंकि मात्रक इसका क्या होता है, एम्पियर होता है। ठीक है, तो ब्लैक बोर्ड पे भी लिख दिया। उसके बाद दूसरा आता है, और यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसका Q I upon Q by T था ना यहाँ पे। उसके बाद हमने इसमें आगे और लिखना है कि धारा का मात्रक क्या होता है, कूलाम पर सेकेंड या एम्पियर होता है। फिर हम इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ दिए कि धारा को कैसे प्रदर्शित करते हैं, तो छात्र क्या जवाब देंगे, धारा को स्मॉल आई से प्रदर्शित करते हैं। फिर दूसरा प्रश्न कि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, तो छात्र क्या जवाब देंगे, एम्पियर होता है। ठीक है, उस ये हो गया पहला शिक्षण बिंदु। फिर दूसरा शिक्षण बिंदु लेते हैं कि धारा के प्रकार। शिक्षिका प्रश्न पूछती है विद्युत धारा कितने प्रकार का होता है, छात्र क्या मौन हो जाएँगे, तो शिक्षिका क्या करेगी, स्पष्टीकरण देगी कि धारा मुख्यतः दो प्रकार का होता है, दिष्ट धारा तथा प्रत्यावर्ती धारा। तो दिष्ट धारा क्या है, यह एक स्थायी धारा है जो केवल एक ही दिशा में प्रवाहित होती है। इस तरह की धारा को दिष्ट धारा या सरल धारा भी कहते हैं। उदाहरण क्या है इसका, सेल बैटरी आदि से प्राप्त धारा को दिष्ट धारा कहते हैं। ठीक है, इधर लिख दिया सेल बैटरी आदि से प्राप्त धारा को श्यामपट पे भी लिख के दिखा दिया। ठीक है, और क्या लिख दिया कि फिर दूसरी धारा क्या है, प्रत्यावर्ती धारा। ऐसी धारा जो परिमाण व दिशा में समय के साथ बदलती है तथा एक निश्चित समय के बाद उसी दिशा और परिमाण के साथ उसकी पुनरावृत्ति होती है, प्रत्यावर्ती धारा कहलाती है। ठीक है, ये लिख दिया। इधर भी हमने श्यामपट पे भी लिख दिया। इसका उदाहरण क्या है कि बल्ब, पंखा, हीटर, फ्रिज आदि जो है इसके उदाहरण है। ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा के। उसके बाद इसे इधर दिखा दिया, इस इधर स्पष्टीकरण में शिक्षक आंसर भी दे दिया, घरों के बल्ब, पंखा, हीटर आदि प्रत्यावर्ती धारा से ही चलते हैं। फिर इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लिया हमने कि धारा कितने प्रकार की होती है, तो छात्र क्या जवाब देंगे, धारा दो प्रकार की होती है। फिर हमने कहा अगला क्वेश्चन पूछ दिया कि जिस धारा किससे उत्पन्न होती है, तो सेल और बैटरी से उत्पन्न होती है। ठीक है, तो ये था हमारा शिक्षण बिंदु। ठीक है, देख लिया। हम्म उसका तीसरा शिक्षण बिंदु लेंगे तो शिक्षण, तीसरा शिक्षण बिंदु में हम लिखेंगे कि सुचालक व कुचालक पदार्थ, ठीक है? सुचालक व कुचालक पदार्थ में हम देंगे। शिक्षिका प्रश्न करती है कि कुचालक व सुचालक पदार्थ क्या होता है तो छात्र क्या मौन हो जाएँगे। फिर शिक्षिका क्या करेगी? स्पष्टीकरण देगी कि वे पदार्थ वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा का प्रभाव सुगमता या सरलता से हो जाता है, उसे सुचालक पदार्थ कहते हैं, जैसे कि लोहा, तांबा, जस्ता आदि। और उसका लिखा वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, कुचालक पदार्थ कहलाते हैं, जैसे कागज़, प्लास्टिक, रबड़ आदि। फिर इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लेंगे। ऐसा नहीं, पहले इसको श्यामपट पे भी लिख के दिखा दिया कि सुचालक कौन कौन है, लोहा, तांबा, जस्ता जो है ये सुचालक पदार्थ हो गए। और कुचालक में भी दिखा दिया कि कागज़, प्लास्टिक, रबड़ आदि जो है ये कुचालक हो गए। ठीक है, उसके बाद हमने बोधात्मक प्रश्न पूछ लिया कि वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा का प्रभाव सुगमता से होता है सुचालक कहलाते हैं। और दूसरा प्रश्न पूछा कुचालक पदार्थ का उदाहरण बताइए, तो छात्र क्या जवाब देंगे, कागज, प्लास्टिक, रबड़ आदि जो है कुचालक के उदाहरण है। ठीक है, तो ये था हमारा तीन शिक्षण बिंदु हमने लिख दिया, तीनों को व्याख्या भी हो गई, इस श्यामपट पे भी लिख दिया। ठीक है, उसके बाद नंबर आता है हमारा पुनरावृत्ति प्रश्न का। तो पुनरावृत्ति प्रश्न में तीन चार क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो पहला प्रश्न हमने पूछा कि धारा का प्रवाह किस दिशा में होता है। दूसरा प्रश्न है प्रत्यावर्ती धारा से कौन कौन से उपकरण चलते हैं, और तीसरा सुचालक पदार्थ क्या होता है। ठीक है, तो उसका नंबर आता है श्यामपट सारांश का। तो श्यामपट सारांश में ऐसे हमने सारांश फॉर्म में लिख दिया कि विद्युत धारा क्या आवेश बटा समय आई बराबर क्यू अपॉन टी, धारा का मात्रक कूलाम पर सेकेंड या एम्पियर होता है। और सुचालक पदार्थ कौन कौन से, लोहा, तांबा, जस्ता आदि। कुचालक पदार्थ क्या है, कागज, लकड़ी, प्लास्टिक आदि है। ठीक है, उसका बाद हम गृह कार्य पूछ लेंगे। तो गृह कार्य में हमने दे दिया कि विद्युत धारा के बारे में पढ़कर आना है, और दूसरा दे दिया कि सुचालक तथा कुचालक पदार्थ की सूची बनाकर लाना है। तो ये था हमारा गृह कार्य। आ, ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.